भाई गेम पैड्स की डिमांड दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है कि मैं क्या बताऊं। तो लो भाई, आपकी मांग ही तो पूरी करने के लिए हम यहाँ बैठे हैं। थंबनेल और वीडियो के टाइटल से आपको समझ आ ही गया होगा कि आज हम बेस्ट गेम पैड देखने वाले हैं तीन हजार रुपए के अंदर, और मेरी नजर में ये चार गेम पैड्स ही हैं इस कंपैरिजन के लायक। इन गेम पैड्स के नाम आपको नहीं पता तो मैं बताता हूँ। ये है easysmx का x05, Cosmic Byte का Stellaris, EvoFox का One Universal और आखिरी में है Kreo का Mirage। इस गेम पैड को छोड़ के बाकी इन तीनों कंट्रोलर्स पे मैंने ऑलरेडी कई सारी वीडियोस अपलोड कर दी हैं, इंक्लूडिंग इनके डेडिकेटेड रिव्यू वीडियोस भी। आप इस वीडियो के बाद ही देखना उन वीडियोस को। तो चलो भाई, आज की इस वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से कर लो एंड बेल आइकन को भी दबा लो। इनमें सभी डिफरेंसेस देखने से पहले चारों में सिमिलरिटीज देख लेते हैं, जो सच कहूं तो बहुत ही कम है। सबसे पहली सिमिलरिटी ये है कि इन चारों में हमें आरजीबी लाइट्स मिलती हैं, भले ही किसी में कम है एंड किसी में थोड़ी ज्यादा है, और हम इन आरजीबी लाइट्स को कस्टमाइज भी कर सकते हैं चारों ही गेम पैड्स में, जो दूसरी सिमिलरिटी है। तीसरा ये कि हमें इन चारों ही गेम पैड्स में टर्बो फंक्शन की स्पीड को चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, इनकी स्पीड कम या ज्यादा हो सकती है इन चारों में। एंड आखिरी सिमिलरिटी ये है कि हमें चारों ही गेम पैड्स में मिलती हैं डुअल वाइब्रेशन मोटर्स, और यहाँ पर खत्म हो जाती हैं इन चारों गेम पैड्स की सभी सिमिलरिटीज। यहाँ से ही सभी डिफरेंसेस शुरू हो जाते हैं, भले ही छोटे छोटे डिफरेंसेस ही क्यों ना हो। सबसे पहले इनके इनबॉक्स कंटेंट्स की बात कर लेते हैं, जहां हमें चारों में ही एक एक यूजर मैनुअल एंड एक एक USB A to C cable तो मिलती ही है, लेकिन x05 and Stellaris के साथ हमें एक एक USB dongle भी मिलता है। x05 में हमें अलग से दो कैप्स एंड चार टेफ्लॉन टेप्स भी मिलते हैं जॉयस्टिक्स के लिए, एंड Stellaris में हमें अलग से दो इंटरचेंजेबल या रिप्लेसेबल जॉयस्टिक्स भी मिलते हैं। वहीं अगर हम वन यूनिवर्सल एंड मिराज की बात करें तो इन दोनों के साथ हमें ब्रांड स्टिकर्स मिलते हैं, अगर आपको इन्हें कहीं चिपकाना हो तो। एंड वन यूनिवर्सल में हमें एक मोबाइल क्लैंप भी मिलता है फ्री में, जो किसी भी और गेम पैड के साथ नहीं मिलता। USB A to C cable की बात करें तो Kreo Mirage को छोड़ के हमें बाकी तीनों ही गेम पैड्स में एक एक मीटर की केबल्स मिलती हैं, जहां मिराज में थोड़ी सी लंबी केबल है सवा एक मीटर की। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, इन चारों गेम पैड्स की टर्बो स्पीड को हम चेंज कर सकते हैं, मगर यहाँ एक बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। सभी में हमें मैनुअल टर्बो फीचर तो मिलता ही है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ Stellaris में हमें ऑटो टर्बो फीचर भी मिलता है, जो काफी यूजफुल हो सकता है कईयों के लिए। मैंने पहले डुअल वाइब्रेशन मोटर्स की बात करी थी, और हम इन चारों में वाइब्रेशन लेवल्स को चेंज भी कर सकते हैं, कम ज्यादा कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। हमें सभी में चार लेवल्स मिलते हैं वाइब्रेशन के, लेकिन x05 में हमें मिलते हैं पांच वाइब्रेशन लेवल्स, एक एक्स्ट्रा लेवल मिलता है। वाइब्रेशन मोटर्स की इंटेंसिटी की बात करें तो हमें x05 and one universal दोनों में ही बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन इंटेंसिटी मिलती है। उसके बाद थोड़ी सी हल्की लेकिन फिर भी स्ट्रॉन्ग इनफ इंटेंसिटी मिलती है हमें Stellaris गेम पैड में। बट सैडली मिराज में मुझे काफी वीक वाइब्रेशन इंटेंसिटी महसूस हुई इन चारों गेम पैड्स में से। इसकी वाइब्रेशन में कुछ खास मजा नहीं आता, एटलीस्ट मुझे तो यही फील हुआ। मैग्नेटिक ट्रिगर्स एंड जॉयस्टिक्स की बात कर लेते हैं अब, जो आजकल हर गेम पैड में बहुत ही जरूरी हो चुका है। मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी से हमें एरर रेट्स भी कम से कम देखने को मिलते हैं एंड एक्यूरेसी भी ज्यादा से ज्यादा मिलती है दोनों जॉयस्टिक्स एंड ट्रिगर्स में। ये दोनों ही हमें EasySMX x05 and Cosmic Byte Stellaris में तो मिलते ही हैं।
सैडली EvoFox One Universal में हमें ना तो मैग्नेटिक ट्रिगर्स मिलते हैं और ना ही मैग्नेटिक जॉयस्टिक्स, लेकिन Kreo Mirage में हमें मैग्नेटिक ट्रिगर्स ही मिलते हैं एंड जॉयस्टिक्स नॉर्मल वाले मिलते हैं इसमें। मगर इसके बावजूद कि मिराज में हमें मैग्नेटिक जॉयस्टिक्स नहीं मिलते, मुझे इसके सर्कुलरिटी टेस्ट में जीरो परसेंट एरर रेट मिला, जो दोनों ही मैग्नेटिक जॉयस्टिक्स वाले गेम पैड्स के टक्कर में है। काफी इंप्रेसिव लगा मुझे ये इस मिराज गेम पैड में। वन परसेंट से नीचे कुछ भी मिलता है तो जनरली बेस्ट रिस्पॉन्स ही माना जाता है, जो ऑब्वियसली हमें वन यूनिवर्सल में दूर दूर तक नहीं मिल रहा। काफी डिसअपॉइंटिंग है ये इस मामले में। खैर आगे बढ़ते हैं। हमें सभी में दो दो प्रोग्रामेबल मैक्रो बटन्स मिलते हैं x05 को छोड़ के, और जायरोस्कोप की बात करें तो वो भी किसी में भी नहीं मिलता, सिर्फ और सिर्फ स्टेलरिस को छोड़ के। स्टेलरिस में जायरोस्कोप है। ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर x05 में हमें programmable buttons and gyroscope feature मिलता तो ये गेम पैड अनबीटेबल था। हमें Kreo Mirage में एक स्पीकर मिलता है आगे की तरफ एंड एक हेडफोन जैक भी मिलता है, जो हमें स्टेलरिस में भी मिलता है, लेकिन स्पीकर नहीं मिलता स्टेलरिस में। बाकी दोनों में ही ये फीचर्स नहीं मिलते, जो मोस्टली कंसोल गेमिंग में ही काम आते हैं। ओ हाँ, सिर्फ और सिर्फ Kreo Mirage में ही हमें एक ट्रैक पैड भी मिलता है, जो एक और बार सिर्फ कंसोल्स में ही ज्यादातर काम आता है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप एक ट्रैक पैड वाला गेम पैड ढूंढ रहे हो तो आपको क्वांटम ही लेना चाहिए है, वो भी इससे काफी बेटर है एंड सेम प्राइस में भी अवेलेबल है। कनेक्टिविटी की बात करें तो हमें x05 and Stellaris दोनों में ही ट्राई मोड कनेक्टिविटी मिलती है, मतलब कि wired, dongle and Bluetooth connectivities. लेकिन वन यूनिवर्सल एंड मिराज में हमें डुअल मोड कनेक्टिविटी मिलती है, मतलब कि वायर्ड एंड ब्लूटूथ, क्योंकि इनमें डोंगल्स नहीं मिलते हमें। और हाँ भाइयों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को प्लीज लाइक एंड शेयर भी कर दो इसकी रीच बढ़ाने के लिए। काफी मेहनत से मैं हर वीडियो को बनाता हूँ ताकि आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना रहे किसी भी गेमिंग डिवाइस को खरीदने से पहले। कंपैटिबिलिटी की बात करें तो हमें दोनों x05 and Stellaris में सेम डिवाइस कंपैटिबिलिटी मिलती है, PC, Steam, iOS, Android and Nintendo Switch. Mirage में हमें स्विच की कंपैटिबिलिटी नहीं मिलती, लेकिन PS4 इसके साथ कंपैटिबल है। मगर वन यूनिवर्सल यहाँ बाजी मार जाता है, क्योंकि इसमें दोनों स्विच एंड PS4 compatible तो है ही, लेकिन ये PS3 के साथ भी कंपैटिबल है। वायरलेस रेंज की बात करें तो मुझे दोनों स्टेलरिस एंड वन यूनिवर्सल में 8 से 10 मीटर की रेंज मिल रही है, x05 में मिल रही है 7 से 9 मीटर की रेंज और मिराज में बाकियों से हल्की सी कम रेंज मिल रही है 7 से 8 मीटर की। बैटरी की बात करें तो x05 को छोड़ के हमें बाकी तीनों में ही लिथियम आयन बैटरी मिलती है। x05 में हमें टर्नरी लिथियम बैटरी मिलती है, जो लिथियम आयन से बेटर मानी जाती है, और यही रीजन है कि इसमें सबसे कम बैटरी कैपेसिटी होने के बावजूद भी मुझे इसको फुल चार्ज करने में सबसे कम टाइम तो लग ही रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा प्ले टाइम भी मिल रहा है मुझे इसमें, जो काफी बढ़िया लगा मुझे। इसकी परफॉर्मेंस स्टेलरिस से काफी मिलती जुलती है इस मामले में, लेकिन हाँ, बैटरी की परफॉर्मेंस में सबसे लो परफॉर्म किया है Kreo Mirage ने, जो काफी डिसअपॉइंटिंग लगा मुझे। हम चारों गेम पैड्स को रीसेट भी कर सकते हैं, हमें एक एक डेडिकेटेड रीसेट बटन्स भी मिलते हैं। स्टेलरिस में हम बटन्स के कॉम्बिनेशन से गेम पैड को रीसेट कर सकते हैं, भले ही डेडिकेटेड बटन्स नहीं मिलते इनमें।
सॉफ्टवेयर अपडेट की बात करें तो हमें सिर्फ और सिर्फ Cosmic Byte Stellaris में ही ये ऑप्शन मिलता है की लिंकर ऐप को यूज करके, जो I think her game pad में होना चाहिए है, बट अनफॉर्चुनेटली मिसिंग है। इन चारों में से सबसे भारी गेम पैड भी Cosmic Byte का Stellaris ही है एंड सबसे हल्का है easysmx का x05 game pad. बाकी के दोनों गेम पैड्स इनके बीच में आते हैं एंड लगभग बराबर ही हैं। अब इन हैंड फील्ड या लॉन्ग ड्यूरेशन के गेमिंग एक्सपीरियंस की बात करें तो ये एक सब्जेक्टिव चॉइस है, लेकिन मैं तो अपना ही एक्सपीरियंस शेयर करूंगा यहाँ। मुझे इन चारों में से सबसे बेकार in hand gaming experience feel हुआ दो गेम पैड्स में। पहला है Kreo Mirage, जिसमें बहुत छोटे से ग्रिप्स तो मिलते ही है, लेकिन इसका डी पैड भी लेफ्ट में है, जो मुझे पर्सनली नहीं पसंद, जिसकी वजह से स्पेशली एमुलेशन गेम्स खेलने में मुझे काफी दिक्कत आई। और दूसरा है Cosmic Byte का Stellaris गेम पैड, जिसका मेन रीजन है इसका ये सी शेप का डिजाइन नीचे की तरफ, जिससे इसको पकड़ने में काफी दिक्कत आती है लंबे टाइम में, और वैसे भी ये सबसे भारी है इन सभी गेम पैड्स में। दूसरे नंबर का गेमिंग एक्सपीरियंस में मेरे नजर में रहा है EvoFox One Universal Gamepad में and best in hand feel मुझे मिल रहा है easysmx के x05 game pad में। बहुत ही प्यारा लगता है मुझे ये गेम पैड एंड गेमिंग करने में बहुत ही मजा आता है ओवरऑल कंपैरिजन में। इस वीडियो को कंक्लूड करने से पहले हम इन सभी में कुछ गुड टू have features की बात कर लेते हैं। easysmx x05 में गुड टू have चीजें ये है कि इसमें हमें दो कैप्स एंड चार टेफ्लॉन टेप्स मिलती हैं जॉयस्टिक्स के लिए, एंड ये भी कि इसमें हमें हजार हर्ट्ज का पोलिंग रेट भी मिलता है, जो काफी अच्छी बात है। Cosmic Byte Stellaris में हमें दो एक्स्ट्रा जॉयस्टिक्स के पेयर्स मिलते हैं, जो किसी भी और गेम पैड में नहीं मिलते हमें। एंड साथ ही में हम इस गेम पैड के सॉफ्टवेयर को बड़ी आसानी से अपडेट भी कर सकते हैं इसी की एक कंपैटिबल ऐप को यूज करके, जो मुझे काफी अच्छा लगा। EvoFox One Universal में हमें एक डिटैचेबल मोबाइल क्लैंप भी मिलता है ऑन द गो गेमिंग के लिए, आपके किसी भी मोबाइल डिवाइस के साथ, जो किसी भी और गेम पैड में नहीं मिलता हमें। ये एक यूनिक सेलिंग पॉइंट बन जाता है इस गेम पैड का। मतलब कि अगर आपको ऑन द गो गेमिंग करनी है कहीं पे भी ट्रैवल करते टाइम, तो आपके पास इन चारों में से सिर्फ एक यही ऑप्शन बचता है। और आखिर में Kreo Mirage में हमें कोई भी ऐसा गुड टू have feature नहीं मिलता, जो क्वाइट अनफॉर्चुनेट है। हाँ, मगर इसकी नॉन मैग्नेटिक जॉयस्टिक्स में एरर रेट्स नहीं मिलते हमें, जो एक पॉइंट कंसिडर किया जा सकता है। अब कलर्स की बात कर लेते हैं। x05 तीन कलर्स में अवेलेबल है, Stellaris दो कलर्स में एंड बाकी के दोनों game pads in single colours में ही अवेलेबल हैं। आपको चारों ही गेम पैड्स के डायरेक्ट परचेज लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे मेरे एक्सक्लूसिव डिस्काउंट कोड्स के साथ। बाय the way, आप मेरा डिस्काउंट कोड सिर्फ easysmx and Cosmic Byte की वेबसाइट्स पे ही यूज कर सकते हैं 12% और 5% के रिस्पेक्टिव डिस्काउंट्स पाने के लिए। बाकी के दोनों गेम पैड्स या ब्रांड्स के लिए मेरे पास आपके लिए कोई भी डिस्काउंट कोड्स नहीं है अनफॉर्चुनेटली। अब फाइनली प्राइस की बात करें तो मेरा डिस्काउंट कोड लगाने के बाद इन चारों में से सबसे महंगा गेम पैड आपको पड़ेगा Kreo Mirage, जो करीब तीन हजार रुपयों का है। उससे थोड़ा सस्ता पड़ेगा आपको Cosmic Byte का Stellaris गेम पैड ट्रांसपेरेंट वाला, और उसके ठीक बाद है ब्लैक वाला, जिनमें करीब सौ रुपए का ही डिफरेंस है। उससे भी थोड़ा सस्ता आपको पड़ेगा easysmx का x05 game pad. पांच सौ रुपए की शिपिंग फीस लगाने के बावजूद भी ये ऑलमोस्ट अट्ठाईस सौ रुपए का ही पड़ेगा आपको। एंड लास्ट में सबसे सस्ता गेम पैड आपको पड़ने वाला है EvoFox का one universal game pad. But of course कुछ कॉम्प्रोमाइजेस भी करने पड़ेंगे इतने सस्ते गेम पैड को खरीदने के लिए, जो ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे वर्थ नहीं लगता, कंसिडरिंग हमें इसमें दोनों मैग्नेटिक ट्रिगर्स एंड जॉयस्टिक्स नहीं मिलते, जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक है इस गेम पैड का आज की डेट में। कंक्लूजन में मेरे नजर में इन चारों में से सबसे अच्छा and money worth game pad है EasySMX का x05 game pad, उसके बाद है Cosmic Byte का Stellaris गेम पैड, उसके बाद में मैं रेकमेंड करूंगा EvoFox का one universal game pad, and बिल्कुल लास्ट रिकमेंडेशन है मेरी Kreo Mirage game pad के लिए, जो I think काफी ओवर प्राइस्ड है इसके फीचर्स को नजर में रखते हुए। अगर ये थोड़ा सा सस्ता भी होता तो मैं इसे थर्ड पोजीशन में ही रखता। ऑफ कोर्स ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, हो सकता है आपकी ओपिनियन अलग हो इन गेम पैड्स को लेके। मुझे नीचे कमेंट करके बताओ इन चारों में से आपको कौन सा गेम पैड सबसे ज्यादा पसंद आया। मैंने एक छोटा सा डिटेल्ड कंपैरिजन टेबल भी बनाया था इन गेम पैड्स पे, जो मैं अपने Discord अकाउंट में अपलोड कर दूंगा, तो आप जल्दी से मेरा Discord अकाउंट भी ज्वाइन कर लो, वहां पे हम काफी सारी बातचीत भी करते रहते हैं। तो बस यार इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखो, टाटा।